दोस्तों, आज मैं आपको ठंड में गरीब के घर आया नया स्मार्ट टीवी कहानी सुना रही हूँ। क्लास में बच्चे बात करते हुए, रोहन, अरे कल तो मैंने टीवी में कार्टून देखते देखते खाना खाया, मुझे बड़ा मज़ा आया। संडे था तो मैंने पूरा दिन अपना स्मार्ट टीवी पर कार्टून देखी। मोना कहती है हाँ मैंने भी कल अपनी मम्मी के साथ एक मूवी देखी अपने बड़े स्मार्ट टीवी पर। फिल्म देखने का तो मज़ा ही अलग था, ऐसे लग रहा था जैसे मैं थिएटर में मूवी देख रही हूँ। और मूवी देखते देखते हमने पॉपकॉर्न भी खाए, बड़ा मज़ा आ रहा था। रोहन, अरे मोना देख ये गरीब भाई बहन हमें कैसे सुन रहे हैं। अरे इनके घर में स्मार्ट टीवी नहीं होगा तभी तो ये हमारी बातें इतनी गौर से सुन रहे हैं। फिर दोनों बच्चे श्याम और मीना अपने घर पर मुंह लटकाए आते हैं। घर पर उनकी माँ सावित्री उनका इंतज़ार कर रही थी। सावित्री कहती है, अरे आ गए बच्चों, आओ आओ जल्दी आओ, मुँह हाथ धो लो और लो फिर खाना खाओ। श्याम, माँ हमारे घर में टीवी क्यों नहीं है? कब आएगा हमारे घर में टीवी? मुझे भी स्मार्ट टीवी देखना है। सावित्री उनके लिए खाना लाती है और पर श्याम गुस्से में खाना नहीं खाता, उसको टीवी चाहिए था। सावित्री मन ही मन सोचती है, बेटा हमें दो वक्त का खाना मिल जाए यही बड़ी बात है, पर अब मैं बच्चों को क्या ही बताऊं, ये क्या ही समझेंगे। गिरधारी का भी, गिरधारी जी का भी काम ठीक से नहीं चल रहा है। तभी गिरधारी ठंड से कांपता हुआ घर आता है। अरे आज तो बड़ी ठंड है। वह थोड़ा परेशान भी था। सावित्री, क्या हुआ जी, इतने परेशान से क्यों लग रहे हो? गिरधारी कहता है, क्या बताऊं सावित्री, आज बिल्कुल भी कमाई नहीं हुई, आज कोई भी मेरे रिक्शा में नहीं बैठा। एक तो ये कप कपाती हुई ठंड और ऊपर से अब सब ई रिक्शा में बैठने लगे हैं, उसमें ज़्यादा ठंड नहीं होती, वह बंद होता है चारों तरफ से, उसमें लोगों को ठंड भी नहीं लगती और इधर से उधर वह जल्दी पहुंचा भी देता है। और मेरा ये हाथ से खींचने वाला रिक्शा, अब तो इसमें कोई बैठना पसंद ही नहीं करता। सावित्री, तो आप भी ये रिक्शा खरीद लो ना एक। गिरधारी, अरे तुम्हें तो हमारी हालत पता ही है, पता है कितने का ये रिक्शा है? पूरे ढाई लाख का है, ढाई लाख का। ये तो बाबा का रिक्शा है जो इसी से गुजारा हो रहा है। अच्छा मुझे जल्दी से खाना दे दो, मुझे बड़ी भूख लगी है। हर आदमी की तरह गिरधारी भी चाहता था कि उसके बच्चे, बीवी और माँ को वह हर सुख सुविधा दे, परंतु वो दो समय की रोटी का जुगाड़ कर ले, यही उनके लिए एक बहुत बड़ी बात थी।
वह एक टूटी फूटी झोपड़ी में रहता था, जिसमें चारों तरफ़ से ठंडी ठंडी हवाएँ अंदर आती थी। ऐसे हाल में वो लोग तो जी रहे थे, ऐसे में वो कहाँ से स्मार्ट टीवी खरीदता। उसकी मदद करने के लिए सावित्री भी घरों में खाना बनाने का काम करती थी। अगले दिन बच्चे गए तो मोना कहती है, मीना शाम, आज मेरा जन्मदिन है तो तुम मेरे घर शाम को आ जाना, पार्टी है। दोनों बच्चे बेहद खुश हो गए कि पार्टी में केक खाने को मिलेगा और साथ ही साथ हम मोना के स्मार्ट टीवी को भी देख लेंगे कैसा होता है। शाम को दोनों बच्चे मीना मोना के घर बर्थडे पार्टी में जाते हैं। घर के अंदर जाते ही उनकी नज़र सबसे पहले वहाँ पे चल रहे एक बड़े से स्मार्ट टीवी पर जाती है। वे दोनों स्मार्ट टीवी को बहुत देर तक देखते रहे। तभी मोना ने कहा, हाँ देखा, ये है हमारा बड़े वाला स्मार्ट टीवी और ये रहा इसका रिमोट। ये टीवी बस रिमोट से ही चलता है और इसी से हम चैनल भी बदल बदल कर देख सकते हैं। तभी शाम रिमोट उठा के देखता है। वह अपनी बहन मीना से कहता है, दीदी दीदी देखो ना ये रिमोट वाला टीवी कितना बड़ा है, इसमें कितने बड़े बड़े लोग दिख रहे हैं। हाँ मीना कहती है, हाँ श्याम, यही तो स्मार्ट टीवी होता है। श्याम रिमोट को हाथ में लेकर वहीं सोफे पे बैठकर टीवी देखने लगा। तभी मोना गुस्से में आई और बोली, अरे ओ श्याम के बच्चे, चल उठ यहाँ से, तेरी हिम्मत कैसे हुई हमारे इतने महँगे सोफे पे बैठने की? तेरे कपड़े भी इतने गंदे हो रहे हैं, इससे तो हमारा सोफा गंदा हो जाएगा। और ला मेरा रिमोट, उठ यहाँ से वरना एक चांटा पड़ेगा। जब श्याम नहीं सुनता तो वो उसके चांटा मार भी देती है। श्याम रोता है, दीदी दीदी थोड़ी और देखने दो ना, बहुत अच्छा लग रहा है मुझे टीवी। नहीं, उठ यहाँ से, जाओ तुम दोनों अब मेरे घर से। श्याम, दीदी मुझे तो और देखना था टीवी, पर उसने तो अपने घर से भगा ही दिया। श्याम रोने भी लगा। रोते रोते वे दोनों घर पहुँचे। शाम को रोता देख उसकी दादी कादम्बरी ने पूछा, अरे क्या हुआ बच्चों, मुंह क्यों लटकाए आ रहे हो और ये शाम क्यों रो रहा है? मीना फिर दादी को सारी बात बताती है और पूछती है, दादी हमारे घर पर स्मार्ट टीवी कब आएगा? हम इतने गरीब क्यों हैं? क्या हम एक स्मार्ट टीवी भी नहीं खरीद सकते क्या? हमारा भी मन करता है कि हम भी खाना खाते खाते हुए टीवी पर कार्टून देखें, जैसे स्कूल के सारे बच्चे देखते हैं। और आपको भी तो बाहर बरामदे में बैठकर पड़ोसी के घर से रामायण की आवाज़ नहीं सुननी पड़ेगी। घर के दरवाजे पर खड़ा गिरधारी ये सब सुन लेता है। इससे उसकी आंखें भर आई। अच्छा माँ, इसलिए आप इतनी कड़ाके की ठंड में बरामदे में बैठी रहती हो? कादम्बरी, तो का करे बेटा, हम इतनी गरीबी में जी रहे हैं, अब हम कहाँ से इतना महंगा टीवी ला सकते हैं, इसलिए बस आवाज़ ही सुन लेती हूँ। तभी गिरधारी कहता है, मेरे बच्चों, मैं बहुत जल्द तुम्हारे लिए एक स्मार्ट टीवी खरीद लाऊंगा।
सास और बच्चों के सोने के बाद सावित्री अपने पति से कहती है, अजी कहाँ से आप इतना महंगा स्मार्ट टीवी खरीदोगे? आपने माँ और बच्चों को झूठ ही क्यों कहा? क्यों उनमें एक उम्मीद जगा दी? गिरधारी कहता है, अरे सावित्री, तू चिंता ना कर, कल सुबह से मैं दो घंटे पहले ही जाकर कुछ एक्स्ट्रा कमाई करूँगा ताकि अपने बच्चों के लिए स्मार्ट टीवी खरीद सकूँ। कुछ पैसे जोड़ लूँगा और कुछ किश्त बनवा लूँगा। ऐसे करना, मुझे तुम जल्दी उठा देना और जल्दी ही मेरे लिए नाश्ता बना देना। अगले दिन गिरधारी जब सुबह जल्दी उठा तो उसने देखा कि उसका रिक्शा तो चोरी हो गया। वह छाती पीट कर रोने लगा, हे भगवान, हम गरीबों पर पहले ही क्या मुसीबत कम थी, जो अब ये एकमात्र सहारा रिक्शा भी किसी ने चोरी कर लिया। फिर सावित्री बोलती है, अब स्मार्ट टीवी तो दूर, दो वक्त की रोटी मिलना भी मुश्किल हो जाएगा। वह भी रोने लगी, पर उसने अपने को संभाल कर फिर वह बोलती है, अजी आप फिक्र ना करो, मेरा भी तो काम है ना, मैं एक दो घर और पकड़ लूँगी। अगले दिन वह काम पे गई तो उसका मन अभी भी चिंता में ही उलझा हुआ था। उसकी मालकिन पुष्पा ने पूछा, क्या बात है सावित्री, आज तुम इतनी उदास और परेशान क्यों लग रही हो? अरे वो मेम साहब कुछ नहीं, बस थोड़ी घर में ही दिक्कत है। उसकी मालकिन का स्वभाव बहुत अच्छा था। वो एक सुलझी हुई, उदार और दिलदार महिला थी, पर सावित्री ने अपने मन में एक अलग ही छवि बना रखी थी इन अमीर लोगों की। वो सोच, घर आते आते सोचती कि क्या मुझे अपनी मेम साहब को सब कुछ बता देना चाहिए था, पर ये अमीर लोग भी ना कौन सा हमारी मजदूरी मजबूरी समझेंगे, बस ऊपर से ताने अलग दे देते हैं। अब दो चार घर और देखने पड़ेंगे मुझे, तब जाकर सब जगह से पैसा आएगा तो मैं एक स्मार्ट टीवी ले लूँगी। इसलिए वो कई अलग अलग घरों में काम मांगने गई, पर किसी ने भी उसे काम नहीं दिया। उसका कारण उसकी फटी साड़ी, घिसी हुई चप्पलों को देखकर। अब सावित्री एक ढाबे पर बर्तन मांजने का काम पकड़ लेती है। अगली सुबह किसी ने दरवाजे पर आवाज़ लगाई। सावित्री ने देखा कि एक आदमी एक बड़ा सा बॉक्स लिए खड़ा था। वह बोला, नमस्ते जी, यह स्मार्ट टीवी आपके नाम से आया है। वह हैरान हुई और बोली, पर भैया हमने तो कोई स्मार्ट टीवी नहीं मंगाया, पर इस पर तो आप ही का नाम लिखा है, किसी पुष्पा ने आपके नाम से बिलिंग कराई हुई है। सावित्री की आंखें खुशी से भर गई। फिर उस आदमी ने वो टीवी फिक्स कर दिया। अब बच्चे, दादी और गिरधारी बेहद खुश थे। बच्चे तो खुशी के मारे पागल ही हो जा रहे थे। गिरधारी, अरे भैया अब आपने लगा तो दिया, अब हमको ये टीवी चलाना भी सिखा दो, हमें तो आता ही नहीं ये चलाना। तभी मीना कहती है, बाबा बाबा मुझे आता है ये टीवी चलाना।
और मीना फिर वो स्मार्ट टीवी चला देती है तो उसकी टूटी फूटी झोपड़ी उस टीवी के आवाज़ से और उसकी लाइट से रोशनी से भर जाती है। श्याम, देखो देखो दादी, इस स्मार्ट टीवी में कितने बड़े बड़े आदमी दिखते हैं। दादी, हाँ बाबू। गिरधारी, माँ अब आप रामायण भी घर पर ही देख सकती हो। तभी दादी, अरे बहू घर में नया स्मार्ट टीवी आया है, जा जाके कुछ मीठा तो बना के ला। जी माँ जी। सुमित्रा अपने परिवार को खुश देखकर बड़ी खुश थी, पर जिसके कारण वे सबको ये खुशी मिली थी, अब वे उसके बारे में सोच रही थी। मेम साहब ने हम गरीबों के लिए इतना किया है, हमें इतनी बड़ी खुशी दी है, मुझे भी उनके लिए कुछ करना चाहिए, पर मैं उनके लिए क्या कर सकती हूँ? हाँ, उनको लड्डू बेहद पसंद है, मैं उनके लिए अपने हाथों से लड्डू बनाकर उनके घर ले जाऊंगी। फिर अगले दिन ही सावित्री अपनी मैडम के लिए लड्डू बनाकर ले गई और भरी आंखों से उसने कहा, मेम साहब मैं आपके लिए लड्डू बनाकर लाई हूँ, आपने हम गरीबों के लिए इतना सोचा, आपको कैसे पता चला कि हमें स्मार्ट टीवी चाहिए? मालकिन, अरे कुछ बातें बिना बोले भी समझ आती हैं सावित्री। सावित्री कहती है, मेम साहब मैं धीरे धीरे आपके सब पैसे चुका दूंगी। उसकी मेम साहब कहती है, अरे वाह लड्डू तो बहुत ही टेस्टी बने हैं। अब सभी लोग मज़े से स्मार्ट टीवी देखते हैं और बड़े ही खुश थे। दोस्तों, अगर आपको ये कहानी अच्छी लगी हो तो like, share, comment and subscribe ज़रूर करें। Thanks for watching.